Good morning kids.
Good morning sir.
आज हम पढ़ने वाले हैं एक राजा की कहानी।
कहानी।
एक राजा अपने बढ़ई चेगू और अनार से बहुत खुश था। उन्होंने राजा के लिए एक बहुत बड़ा सुंदर पलंग बनाया। खुश होकर राजा चेगू को कुछ भूमि देना चाहता था और कुछ सोना अनार को, ठीक है। तो फिर राजा था और उसने क्या बनवाया, एक पलंग बनवाया आप अपने बढ़ई से। बढ़ई मतलब जो लकड़ी का काम करते हैं। तो क्या थे उनके नाम?
सर अनार और चीकू।
अनार और चेगू।
चीकू।
तो अब राजा जब उनसे खुश थे तो वो क्या करना चाहते थे, जो चेगू था, चेगू को तो वो कुछ भूमि देना चाहते थे, भूमि मतलब जमीन देना चाहते थे, और अनार को क्या देना चाहते थे, सोना।
सोना।
तो अब राजा बोलते हैं कि चेगू, जितनी जमीन इस 100 मीटर तार से घेर सको वह तुम्हारी है, ठीक है। तो उसने उसको एक ऑफर दिया। क्या ऑफर दिया कि 100 मीटर तार लो और जितनी जमीन तुम 100 मीटर तार से घेर दोगे उतनी जमीन तुम्हारी। तो अब देखो उसने क्या किया, चेगू बहुत खुश था, उसने 100 मीटर तार लिया और अलग-अलग आयतें बनाई। आयतें मतलब जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्या होती है, लंबाई गुणा चौड़ाई तो ठीक है, वो तो क्षेत्रफल होता है, लेकिन आयत की लंबाई और चौड़ाई क्या होती है,
लंबाई गुणा चौड़ाई।
बराबर।
बराबर।
नहीं।
नहीं नहीं सर, अलग अलग अलग।
एक अलग अलग।
अलग-अलग, अलग-अलग होती हैं। किसकी होती हैं एक जैसी?
वर्ग।
वर्ग की। तो अब जब 100 मीटर तार से उन्होंने क्या करना था, आयतें बनानी थी। तो अब उसने सबसे पहले क्या किया, एक 10 मीटर गुणा 40 मीटर की आयत बनाई, ठीक है। मतलब अगर हम इसको ऐसे देखें तो ये हो गया 40 और ये हो गया 10, तो हो गया 40 और 40 80 और 10 90 और 10 100, हो गया 100 मीटर तार पूरा।
दस। Yes sir.
क्योंकि जगह घेरने के लिए आपको क्षेत्रफल ज़्यादा चाहिए ना, तो हमको क्या करना है, या जो चेगू था, चेगू को क्या करना था, चेगू को ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रफल घेरना था जिससे कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन मिल जाए।
मिले।
उसने एक तो दस बाई चालीस की बनाई, दूसरी उसने तीस इंटू बीस की बनाई। तीस इंटू बीस की मतलब ये हो गया 20 और ये हो गया 30। फिर से देखो 30 और 30 60 और 20 80 और 20 100, मतलब घेरा 100 मीटर का ही रहा। इसमें भी घेरा 100 मीटर का था, इसमें भी घेरा 100 मीटर का था, लेकिन क्षेत्रफल देखो बदल रहा है। यहाँ पर क्षेत्रफल कितना हो गया इसका, 40 को 10 से गुणा करेंगे तो कितना आएगा,
सर सर चालीस।
चालीस दशांक की,
चालीस।
चालीस। चालीस।
चालीस दशांक की 400,
चालीस।
चार सौ।
तो ये हो गया 400 वर्ग मीटर। और इसमें कितना हो गया, 30 गुणा 20,
तीस गुणा बीस।
हम्म
तीस गुणा सर तीस गुणा बीस।
हम्म थ्री टू जा सिक्स, और सिक्स के आगे दो जीरो लगा दो तो कितना हो गया
सिक्स।
सर छः
ये
छः सौ।
सौ।
छः सौ।
600, और ये हो गया 400।
चार सौ।
तो किसका हुआ ज़्यादा,
सर छः सौ।
छः सौ।
तो ये वाली ज़मीन ज़्यादा हो गई।
Yes sir.
इसका क्षेत्रफल कितना है, क्या है पहली आयत से ज़्यादा है? तो हाँ पहली आयत से ज़्यादा है ये। अब देखो 100 मीटर तार से वह कौन सी आयतें बना सकता है, चर्चा करो कि कौन सी आयत का क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा होगा। अब आपने क्या करना है और कोशिश करनी है कि जैसे उसने एक तीस बाई बीस की बनाई, एक दस बाई चालीस की बनाई, क्या कोई और भी ऐसी बनाई जा सकती है? मतलब उसमें क्या होना चाहिए, जो परिमाप है, जो घेरा है, परिमाप तो 100 मीटर होना चाहिए, लेकिन क्षेत्रफल क्या होना चाहिए, 600 से भी ज़्यादा होना चाहिए।
ज़्यादा।
तो अब चेगू की पत्नी ने उसे तार से गोला बनाने को कहा। अब तक वो क्या बना रहा था?
वर्ग आयत।
आयत बना रहा था। अब चेगू की पत्नी ने उसे बोला कि तुम इतनी ही तार से आप क्या करो, एक वृत्त बनाओ, एक गोला बनाओ। वह जानती थी कि इसका क्षेत्रफल कितना है।
आठ सौ।
तो जब हम गोला बनाते हैं तो गोले का क्षेत्रफल या जो वृत्त होता है, वृत्त का क्षेत्रफल हमेशा क्या होता है, अधिक होता है। तो उसने बोला कि आप क्या बनाओ, एक वृत्त बनाओ और उसका क्षेत्रफल कितना होगा, 800 वर्ग मीटर।
आठ आठ सौ वर्ग मीटर।
चेगू ने किसी आयत को क्यों नहीं चुना, समझाओ। अब कोई बच्चा बता सकता है कि क्यों नहीं चुना होगा चेगू ने आयत को?
सर क्योंकि उसकी आयत कम थी, उसकी वो क्षेत्रफल कम था।
हाँ, और वृत्त में क्या हो रहा था क्षेत्रफल कितना?
ज़्यादा। सर आठ
आठ सौ।
हाँ, 200 वर्ग मीटर क्या हो रहा था, वो ज्यादा हो रहा था इस वाली आयत से जो उसने कितने की बनाई थी, 30 इंटू बीस की बनाई थी।
बीस की।
तो अब राजा ने बोला ठीक है चेगू, ठीक है, चेगू ने 800 वर्ग मीटर जमीन ली है अनार, अब मैं तुम्हें उतना सोने का तार दूंगा जिससे 800 वर्ग मीटर क्षेत्रफल की जमीन का घेरा बना सकूं। अब क्या करना है, अब तक हमारे पास क्या था, अब तक हमारे पास परिमाप था, हम क्षेत्रफल बदल सकते थे। अब हमारे पास क्षेत्रफल है, हम परिमाप क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, परिमाप हम चेंज कर सकते हैं। क्षेत्रफल हमारे पास अब कितना रहेगा, फिक्स रहेगा 800 वर्ग मीटर का। ठीक है, तो अब किसका नंबर आ गया है, अनार का। अब तक किसका नंबर आया था, चेगू का।
सर चीकू।
ठीक है, अब देखते हैं उसने क्या किया होगा। अनार ने अलग-अलग तरीकों से 800 वर्ग मीटर जमीन का घेरा बनाने की कोशिश की। ठीक है, उसने अलग-अलग आकार की आयतें बनाई। हर आयत के घेरे की लंबाई का पता करो, इन आयतों के लिए उसे कितना सोने का तार मिलेगा। अब देखो, वो तो 800 ही था, तो 40 इंटू बीस कितना हो गया, 800।
आठ सौ।
तो इसके लिए सोने का तार कितना लगेगा, इसको ऐड करना पड़ेगा हमको, क्योंकि हमने इसमें क्या निकालना है, इसका परिमाप।
अच्छा परिमाप।
क्षेत्रफल तो दे रखा है, क्षेत्रफल तो सेम ही रहेगा, इसमें भी 800 है, इसमें भी 800 है, इसमें भी 800 है, सब में 800 ही है। तो अब देखो कितना आएगा इसका, कैसे निकाल निकालेंगे हम इसका परिमाप,
सर सर जोड़
सर इस
जोड़ के,
करके।
जोड़िए।
जोड़ो बताओ।
सिक्सटी। सिक्सटीन कहाँ से आ गया?
सर चालीस सौ
चालीस में बीस जोड़ेंगे।
हम्म,
सर साठ।
साठ।
सिक्सटी।
जोड़ो ना इनको, 60 तो ये, ये वाले दो,
अच्छा बीस साठ
यस सर ये हो गए। बीस। नहीं चालीस में बीस जोड़ेंगे। चालीस एक सौ बीस।
एक सौ दस। एक सौ एक सौ तीस।
120,
एक सौ बीस।
बीस।
120 मीटर। इसमें
सर इसमें
सर
इधर है ये 80 और इधर है ये 10, 10 जोड़ो,
एट्टी टेन टेन। अच्छा सर नब्बे नब्बे और
एटी टेन नब्बे नब्बे
80 या 10 हो गया 90, नब्बे दूने
नब्बे सर सर नब्बे दूनी अट्ठाईस अठारह
सर नब्बे दूनी।
हाँ 18 मतलब कितना हो गया
वो एक सौ नाइन्टी टू।
नहीं सर एक सौ अस्सी।
एक सौ अस्सी।
180। अब यह है 800 इंटू वन, इधर तो है ये 800, इधर है ये 1, तो कितना हो गया 800 और 800
वन। आठ सौ वन। आठ सौ और आठ सौ सर वो हजार हजार।
सर एक सौ साठ एक सौ एक सौ एक सौ सात।
आज
सोलह सौ, और सोलह सौ और एक और एक दो, कितना हो गया?
सोलह सौ अस्सी।
सोलह सौ दो मीटर।
सोलह सौ
अब देखो क्षेत्रफल उतना ही है, लेकिन अलग अलग जो उसने आयतें बनाई हैं, यहाँ तो उसको 120 मीटर का तार मिल गया सोने का, यहाँ उसे 180 मीटर का तार मिल गया, यहाँ उसे 1602 मीटर का तार मिल गया।
दो metre. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
तो मतलब सोचो जितना लंबा सोने का तार होगा उतना ज़्यादा क्या आएगा, वो महंगा
ज़मीन।
ज़्यादा जम महंगा।
आएगा, ठीक है, क्योंकि तार तो सोने का मिलना है ना।
Yes sir.
Yes sir.
फिर अनार ने उससे भी एक लंबी आयत बनाई, देखो कितनी लंबी। अब उसने क्या कर दिया, इस वाली साइड से उसने इसको 8000 कर दिया और यहाँ से इसने इसको 0.1 कर दिया।
हाँ।
तो अगर हम इसको सबको जोड़ेंगे, अगर हम 8000 और 8000 तो हो गया कितना, 16000,
सर सोलह हज़ार।
सोलह हजार।
और पॉइंट वन और पॉइंट वन हो गया पॉइंट टू। तो अब जो उसको तार मिली वो सोलह हजार पॉइंट टू मीटर की मिल गई, मतलब सोलह हजार मतलब सोलह किलोमीटर लंबी तार, मतलब जितना यहाँ से ऋषिकेश से इससे भी ज़्यादा दूर इतनी लंबी तार मिल गई उसे सोने की।
इतनी लंबी। हाँ इतनी लंबी सोने की।
तो इसलिए उसे मिलेगा कितने मीटर सोने का तार, ये देखो यहाँ पर तो हमारे उसे मिलेगा sixteen thousand point two Metre सोने का तार।
two metre.
अब समझो कि राजा क्यों बेहोश हो गया।
सर क्योंकि उसने इतने सारे तार को
तो सर इतने सारे सोने के सर
हाँ, क्योंकि इतना सारा लंबा उसने तार मांग लिया कि अगर वो इतना देने लगेगा तो उसका तो सारा ही खजाना क्या हो जाएगा,
वो, वो बना दिया। गायब।
खत्म गया खाली हो जाएगा।
खाली हो जाएगा। क्या तुम इससे भी लंबी घेरे वाली आयत बना सकते हो? मैंने एक सेंटीमीटर चौड़ी अस्सी हजार मीटर लंबी आयत बनाई है।
Yes sir.
सोचो कि वह घेरा कितना बड़ा होगा, उतने सोने की तार से तो मैं राजा बन जाऊंगा।